नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम देखने वाले हैं एडुटेरिया। देखिए एडुटेरिया की तरफ से बिहार वस्तुनिष्ठ सामान्य अध्ययन करके जो है बुक लॉन्च किया गया है। आप यहाँ पे देखेंगे तो ये बिहार के सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। जैसे आप यहाँ पे देखेंगे तो आपका बीपीएससी, बीएसएससी, बिहार एसआई, बिहार शिक्षक, Bihar police, बिहार के अन्य सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए एक किताब जो है आपका उपयोगी साबित होगा। ठीक है, इसमें आप देखेंगे तो आपका इक्यावन प्रैक्टिस सेट दिया गया है। कल मैंने जो है आपका सेट नंबर वन अपलोड किया था। आज हम कुछ टॉपिक हम देखने वाले हैं, क्योंकि देखिए आपका एग्जाम बहुत नज़दीक है। अगर आप वो सब टॉपिक कवर करके जाते हैं तो आपका Bihar police हो या फिर बिहार दरोगा हो, बीपीएससी हो, वहाँ से अगर आपका क्वेश्चन बनता है तो आप उसको बना पाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज हम देखने वाले हैं Bihar me pratham, बिहार में जो भी आपका प्रथम से संबंधित आपका क्वेश्चन बन रहा है उसको हम जो है सबसे पहले कंप्लीट करेंगे। उसके बाद जो आपका अगला टॉपिक होगा आप सभी को हम सेकंड वीडियो में बता देंगे कि आपका कौन सा अगला टॉपिक होने वाला है। तो चलिए आज का क्वेश्चन पहला नंबर क्या है इसको हम देख लेते हैं। देखिए पहला आपका प्रश्न है, बोला कि एवरेस्ट बेस कैंप तक पहुंचने वाली बिहार की पहली महिला कौन बनी है? बिहार की पहली महिला कौन बनी है? आपको पाँच से छः सेकंड मिलेगा, आराम से आप इसको आंसर बताइए। देखिए इसका आंसर आप देखेंगे तो लक्ष्मी झा जो है ये बनी है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। एवरेस्ट बेस कैंप तक पहुंचने वाली बिहार की प्रथम महिला जो है लक्ष्मी झा बनी है। अगला है कि बिहार के किस जिले में राज्य का पहला क्लाइमेट चेंज लर्निंग लैब खोला गया है? क्लाइमेट चेंज लर्निंग लैब खोला गया है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पटना में खोला गया। कहाँ पर? पटना, बिहार के पटना जिले में, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। बिहार के किस रेलवे स्टेशन पर पहला ब्रेल लिपि मैप लगाया गया है? देखिए ब्रेल लिपि मैप लगाया गया है। और अगला वीडियो में जो है हम डिस्कशन पूरा करने का प्रयास करेंगे। ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा? तो बिहार के पटना जंक्शन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है तीसरे का सी सही आंसर होगा, पटना जंक्शन। बिहार में पहली बार किस जिले के पुलिस द्वारा पेड़ों का ऑडिट तैयार या फिर ऑडिट करवाया गया है? इसका आंसर हो जाएगा अरवल होगा। क्या होगा answer? Arwal, option number B होगा। बिहार का पहला आईटी मॉडल रूम कहाँ बनाया जा रहा है? देखिए आईटी मॉडल रूम कहाँ पर बनाया जा रहा है? दोस्तों ये आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जो है गया, इसका सही उत्तर हो जाएगा। आप इसको अच्छे से याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोला कि इंटीग्रेटेड रोड एक्सीडेंट द्वारा बेस है ना, एक्सीडेंट डाटाबेस सेवा शुरू करने वाला बिहार का पहला जिला कौन बना? ये सब जितना भी आपको हम क्वेश्चन करवा रहे हैं, ये सब क्वेश्चन एग्जाम के हिसाब से देखेंगे तो बहुत ज़्यादा जरूरी है। ये सब क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है, ऐसे क्वेश्चन आपको परीक्षा में देखने को मिलेगा। तो आंसर जो है आपका नालंदा हो जाएगा, ये जो है सिक्स का सही आंसर होगा। हाल ही में किए गए घोषणा के अनुसार बिहार का पहला बैडमिंटन अकादमी कहाँ स्थापित किया जाएगा? बैडमिंटन अकादमी कहाँ स्थापित किया जाएगा?
इसका आंसर हो जाएगा भागलपुर में स्थापित किया जाएगा। ऑप्शन नंबर सेवन का बी सही आंसर होगा, भागलपुर। जल जीवन सर्वेक्षण 2023 के अनुसार बिहार के किस जिले को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? बिहार के कौन से जिले को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए होगा, समस्तीपुर हो जाएगा। आप इसको अच्छे से याद रखिएगा, समस्तीपुर करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में किए गए घोषणा के अनुसार भगवान बुद्ध की सबसे ऊंची प्रतिमा का निर्माण कहाँ किया जा रहा है? तो आंसर हो जाएगा हिसुआ। क्या होगा answer? Hisua. Option number B सही आंसर हो जाएगा। बिहार में पहली वंदे भारत एक्सप्रेस का परिचालन कहाँ से कहाँ तक किया गया है? देखिए कहाँ से कहाँ तक किया गया है। इसका आंसर हो जाएगा टेन का देखेंगे तो ऑप्शन नंबर बी होगा, पटना से रांची होगा। क्या होगा आंसर? पटना से रांची, बी सही उत्तर होगा। अगला कि बच्चों के लिए भारत का पहला कैंसर अस्पताल कहाँ खोले जाने की घोषणा की गई है? देखिए कैंसर अस्पताल कहाँ पर खोले जाने की घोषणा की गई है? देखिए क्वेश्चन नंबर अलेवन की बात करते हैं तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या होगा बताइएगा, तो ये आपका मधुबनी होगा। क्या होगा answer? Madhubani, option number B सही होगा। बिहार का सबसे बड़ा ब्लड बैंक कहाँ खोला जा रहा है? बिहार का सबसे बड़ा ब्लड बैंक दोस्तों कहाँ पर खुलेगा? तो ये आपका खुलेगा मुजफ्फरपुर में, है ना, बिहार के मुजफ्फरपुर में। ऑप्शन नंबर बारह का ए सही आंसर होगा। दुनिया का पहला रामायण विश्वविद्यालय कहाँ खोले जाने की घोषणा की गई है? देखिए रामायण विश्वविद्यालय कहाँ खोले जाने की घोषणा की गई है? तो ये दोस्तों आपका वैशाली में खुलेगा, है ना। तो ऑप्शन नंबर जो है तेरह का ए सही आंसर होगा, वैशाली, आप अच्छे से याद रखिएगा। अगला है कि देश का सबसे लंबा रबर डैम जिसका निर्माण गया में फल्गु नदी पर किया गया है, इसकी लंबाई कितनी है? देखिए लंबाई आपको बताना है, इसकी लंबाई कितना किया गया है। इसका सही आंसर हो जाएगा चौदह का ऑप्शन नंबर ए होगा, चार सौ ग्यारह मीटर होगा, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। विश्व के किस देश ने लड़कियों के शिक्षा को बढ़ावा देने के उद्देश्य से बिहार की मुख्यमंत्री साइकिल योजना को अपनाया है? देखिए साइकिल योजना को अपनाया है। इसका आंसर आपको हो जाएगा जाम्बिया होगा, ऑप्शन नंबर जो है पंद्रह का बी सही आंसर होगा, जाम्बिया। भारत का पहला फॉरेस्ट हेल्थ लैब का उद्घाटन किस जिले में किया गया है? फॉरेस्ट हेल्थ लैब का उद्घाटन किस जिले में किया गया है?
दोस्तों ये आपका हो जाएगा मुजफ्फरपुर होगा। ऑप्शन नंबर जो है सोलह का ए सही आंसर होगा, मुजफ्फरपुर। आगे हमारा प्रश्न है, देखिए भारत का पहला पावर म्यूजियम कॉम्प्लेक्स कहाँ बन रहा है? भारत का पहला पावर म्यूजियम कॉम्प्लेक्स कहाँ बन रहा है? तो ये क्वेश्चन देखिए आपका एग्जाम में आ सकता है, जो कि बहुत ज़्यादा जरूरी है, म्यूजियम कॉम्प्लेक्स से संबंधित है। तो ये आपका बिहार के पटना में बन रहा है, जो कि ऑप्शन नंबर सत्रह का ए सही आंसर होगा, पटना। शत प्रतिशत हर घर नल का जल पहुंचाने वाला बिहार का पहला जिला कौन सा है? बिहार का पहला जिला कौन सा है? तो ये आपका आंसर क्या होगा बताइएगा। इसका आंसर आप देखेंगे तो अरवल होगा। क्या होगा आंसर? अरवल। ऑप्शन नंबर जो है अठारह का ए सही आंसर होगा। फाइव जी सेवा की शुरुआत देने वाला बिहार का प्रथम या फिर पहला हवाई अड्डा कौन है? आंसर हो जाएगा आपका पटना हवाई अड्डा हो जाएगा, जिसमें आपका फाइव जी सेवा जो है पटना हवाई अड्डा पे शुरू हो गया है, जो कि सी सही आंसर होगा। बिहार का पहला एडवांस लाइफ सपोर्ट लैब का निर्माण कहाँ किया गया है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी होगा, आई जी I am S होगा, है ना। ऑप्शन नंबर जो है बी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, क्या बोल रहा है देखते हैं। बिहार का पहला फोर लेन ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे कहाँ से कहाँ तक बन रहा है? कहाँ से कहाँ तक बन रहा है? तो इसका आंसर हो जाएगा औरंगाबाद पटना दरभंगा। ऑप्शन नंबर जो है इक्कीस का ए सही होगा। अगला कि भोजपुरी भाषा का पहला ओटीटी ऐप किस नाम से जारी किया गया है? तो ये तो आप सभी पता है, ये आपका पुराना क्वेश्चन है, जो कि ये प्रथम ही आप इसको बोल सकते हैं, फर्स्ट बोल सकते हैं, ये क्वेश्चन आ सकता है। तो इसका आंसर देखिए आपका चौपाल हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है बाईस का बी सही आंसर होगा, चौपाल ओटीटी ऐप है ना, चौपाल के नाम से है। बिहार का पहला ट्रैफिक पार्क किस जिले में खोला जा रहा है? देखिए ट्रैफिक पार्क की बात करते हैं तो इसका आंसर क्या होगा तेईस का, तो ये आपका पटना में खुलेगा, है ना। तो ऑप्शन नंबर जो है तेईस का बी सही आंसर होगा, पटना। आगे प्रश्न है कि बिहार का पहला रिवर सफारी किस जिले में शुरू किया गया है? देखिए रिवर, रिवर सफारी जो है दोस्तों किस जिला में शुरू किया गया है बिहार के, तो इस जिले का नाम है कैमूर। क्या हो जाएगा? कैमूर में दोस्तों जो है आपका सफारी है ना, रिवर सफारी जो है शुरू किया गया है कैमूर जिला में। पूर्व मध्य रेलवे का पहला गति शक्ति कार्गो टर्मिनल कहाँ खोला गया है? कार्गो टर्मिनल की बात करते हैं तो ये आपका कहाँ पर खोला गया है? तो ये आपका बरौनी में खोला गया है। ऑप्शन नंबर पच्चीस का ए सही होगा, बरौनी। बिहार के किस नगर निगम द्वारा पहली डिजिटल करेंसी जारी किया गया है? डिजिटल करेंसी जारी की गई है। इसका आंसर होगा पटना नगर निगम हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है छब्बीस का बी सही होगा। अगला कि लड़कियों एवं महिलाओं के लिए महा-, महामारी स्वच्छता पर रोड मैप तैयार करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है?
तो ये आपका बिहार हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सत्ताईस का ए होगा बिहार। बिहार का पहला ओडीएफ प्लस मॉडल प्रखंड को घोषित किया गया है, यह किस जिले में स्थित है? इस्माइलपुर प्रखंड, है ना। तो देखिए अट्ठाईस का आंसर देखेंगे तो आपका भागलपुर जो है सही उत्तर हो जाएगा, बी राइट आंसर हो जाएगा। बिहार के किस जिले में पहली बार हाइड्रोपोनिक विधि से पत्तेदार सब्जियों की खेती शुरू की गई है? इसका आंसर आपका उनतीस हो जाएगा, नालंदा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है उनतीस का सी सही होगा, नालंदा। अगला कि मौसम मोबाइल ऐप को विकसित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? भारत का पहला राज्य कौन सा है? तो ये आपका बिहार हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है तीस का ए सही आंसर होगा, बिहार। चलिए अगला हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इकतीस नंबर, बोला कि शत प्रतिशत डिजिटल बैंकिंग सुविधा प्राप्त करने वाला बिहार का पहला जिला कौन बना है? बिहार का पहला जिला कौन बना है? तो दोस्तों यह बना है जहानाबाद। कौन बना है? जहानाबाद, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। ई भंडारण प्रणाली को लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन है? तो यह आपका बिहार होगा। क्या होगा answer? Bihar, option number C सही होगा, याद रखिएगा। बिहार का पहला कचरा मुक्त शहर किसे घोषित किया गया है? देखिए कचरा मुक्त शहर आप देखेंगे तो ये किसे घोषित किया गया है? तो सुपौल को बनाया गया है। किसको दोस्तों? सुपौल को, ऑप्शन नंबर बी होगा। किस तिथि को बिहार सरकार द्वारा प्रतिवर्ष शहीद दिवस मनाने की घोषणा की गई है? तो ये आपको हो जाएगा पंद्रह फरवरी होगा। क्या होगा आंसर? पंद्रह फरवरी, ये सही होगा। अगला कि बिहार पृथ्वी दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? बिहार पृथ्वी दिवस प्रतिवर्ष कब मनाते हैं हम? तो ये हम मनाते हैं नौ अगस्त के दिन। कब मनाते हैं? नौ अगस्त, ऑप्शन नंबर सी। बिहार में शराब सेवन को रोकने हेतु प्रतिवर्ष प्रतिबंध दिवस कब मनाया जाता है? तो ये हम मनाते हैं छब्बीस नवंबर के दिन। और छब्बीस नवंबर को एक और हम दिवस के रूप में मनाते हैं, आप एक कमेंट करके बताइएगा। बिहार संग्रहालय दिवस मनाया जाता है कब? बिहार संग्रहालय दिवस कब मनाते हैं? तो ये हम सात अगस्त को मनाते हैं, ऑप्शन नंबर जो है सैंतीस का सी सही आंसर होगा, सात अगस्त। अगला है बिहार में जल जीवन हरियाली दिवस मनाया जाता है कब? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए होगा, प्रत्येक माह के प्रथम मंगलवार को, है ना, हर एक महीना प्रथम मंगलवार को मनाते हैं। अगला कि मिलेट यानी बाजरा महोत्सव दो हज़ार तेईस का आयोजन बिहार में कहाँ किया गया है?
तो यह किया गया है भोजपुर में। कहाँ पर? भोजपुर, ऑप्शन नंबर बी होगा। बिहार मलमास मेला 2023 का आयोजन कहाँ किया गया है? बिहार मलमास मेला जो है 2023 का आयोजन देखेंगे तो ये आपका राजगीर में किया गया है, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। दोस्तों इसमें आपका जो है 40 क्वेश्चन था, मैंने समाप्त कर दिया है। वीडियो कैसा लगा है कमेंट कीजिएगा, और आप लोगों ने में से है 40 में से कितना क्वेश्चन सही किया है और कितना आपको याद था, ये सब क्वेश्चन कमेंट करके बताना है। और जो आपका सेकंड वीडियो आएगा बिहार से संबंधित पुरस्कार आएगा। हम सोच रहे हैं कि ये सब जो आपका मेन मेन टॉपिक है जहाँ से आपका एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है, पहले ये सब समाप्त हो जाए, फिर आगे जो आपका टॉपिक है उसको हम कंटिन्यू करेंगे। तो मेरा एक सुझाव कैसा है आप कमेंट करके बताइएगा। अगला वीडियो जो है हम बिहार से संबंधित पुरस्कार देखने वाले हैं। चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।